सो, अब हम लोग आ चुके हैं अपने डेस्कटॉप की स्क्रीन पर। तो अब हम लोग देखने वाले हैं कि हम लोग किसी भी आइकन के साइज़ को इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कैसे कर सकते हैं। तो उसके दो तरीके हैं कि हम लोग या तो मैनुअली जाकर उसको हम लोग उसके साइज़ को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करें, या तो हम लोग उसके साइज़ को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करने के लिए शॉर्टकट की का यूज़ करें। तो आज हम पहले सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं मैनुअली हम लोग उसके साइज़ को स्मॉल या फिर लार्ज कैसे कर सकते हैं, फिर उसके बाद हम लोग शॉर्टकट की की बात करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हम लोग सबसे पहले कहीं भी जहाँ पर भी खाली जगह हो आपकी डेस्कटॉप की स्क्रीन पर, वहाँ पर आप लोगों को कौन सी क्लिक करनी है, राइट क्लिक करनी है और यहाँ पर व्यू ऑप्शन आपके सबसे पहले शो होगा, सबसे पहला नंबर आएगा व्यू ऑप्शन का, वहाँ पर आप लोग को जाना है और यहाँ पर लार्ज आइकन पे क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पर तीन आइकन दिए हैं, स्मॉल, मीडियम, लार्ज। तो आपको लार्ज आइकन पे क्लिक करना है। तो आप देखेंगे कि आपके जो आइकन का साइज़ है वो आपका इंक्रीज़ हो चुका है, लार्ज हो चुका है, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं होगा, है ना, इससे ज़्यादा लार्ज नहीं हो सकता है। फिर आपका स्मॉल हो सकता है या तो आपका जो है मीडियम साइज़ हो सकता है। अगर आपको क्या है कि लार्ज, इससे ज़्यादा आपको अगर साइज़ को इंक्रीज़ करना है तो आप क्या करेंगे, अगर इससे ज़्यादा आपको साइज़ को इंक्रीज़ करना है तो आप क्या करेंगे, आपका जो आइकन का साइज़ है वो मैक्सिमम इंक्रीज़ हो सकता है 512 पिक्सल। ठीक है, 512 पिक्सल इंक्रीज़ हो सकता है और मिनिमम I think 125 pixel के आसपास था। ठीक, सो मैक्सिमम इंक्रीज़ करने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, सिंपली अपने कंट्रोल की को प्रेस करना पड़ेगा और माउस के स्क्रॉल बार को हम लोग को ऊपर की तरफ करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये हमारा जो है साइज़ इंक्रीज़ हो चुका है। ठीक है, और डिक्रीज़ करना है तो सेम टू सेम वही प्रोसेस रहेगा, कंट्रोल की हम लोग प्रेस करेंगे और माउस के जो स्क्रॉल बार है उसको हम लोग पीछे की तरफ हम लोग स्क्रॉल करेंगे तो हमारा साइज़ इंक्रीज़ और डिक्रीज़ होगा। तो अब आज आज की वीडियो में हम लोग ने देखा कि आ, हम लोग मैनुअली कैसे साइज़ को इंक्रीज़ और डिक्रीज़ करते हैं और शॉर्टकट की की मदद से कैसे इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करते हैं। सो I hope कि आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you so much. मिलते हैं अगली वीडियो में।